Hello and welcome to FilmiBeat. दोस्तों, Sushant Singh Rajput मामले में एक नया मोड़ सामने आ रहा है। रोज़ ट्विस्ट एंड टर्न्स देखने को मिल रहे हैं। आपको बता दें कि Sushant Singh Rajput की सोसाइटी का CCTV कैमरे से जुड़े हुई एक और ख़बर आई है, जहां पर CCTV कैमरा लगाने वाले शख्स ने एक दावा किया है। वो क्या कुछ कह रहा है आपको बताते हैं, लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए ताकि आपको मिल सके सारी लेटेस्ट अपडेट। आपको बता दें कि मुंबई पुलिस ने साफ कर दिया था कि सुशांत के बांद्रा वाले सोसाइटी में जहां सुसाइड हुआ था वहां से CCTV को कब्जे में कर लिया गया है। एक न्यूज़ चैनल के हवाले से खबर है, जिस शख्स ने बात की है उसने दावा किया है कि उन्होंने सुशांत की सोसाइटी में जो CCTV camera लगाया था वो काम कर रहा था। दोस्तों, सुशांत सिंह के मौत के बाद तमाम थ्योरी सामने आ रही है। मुंबई पुलिस उनके निधन को सुसाइड बता चुकी है। वहीं सुशांत के पिता के के सिंह ने सुशांत की गर्लफ्रेंड rhea chakraborty पर FIR दर्ज कराकर कहा है कि उन्होंने उन्हें सुसाइड के लिए उकसाया है। फैंस और कुछ सेलेब्स इसे सुसाइड नहीं बल्कि मर्डर बता रहे हैं। वहीं मुंबई पुलिस और बिहार पुलिस की खींचातान बराबर चल रही है। मामला CBI को ट्रांसफ़र कर दिया गया है। अब आपको बता दें कि 14 जून को अपने फ्लैट में फंदे से लटकते हुए मिले सुशांत के इस केस में एक नया मोड़ आया है, जो कि जुड़ा है सोसाइटी के CCTV camera से। जी हां, हालांकि मुंबई पुलिस ने साफ कर दिया है कि सुशांत के बांद्रा वाले सोसाइटी में जहां पर सुसाइड हुआ था वहां पर CCTV कैमरे को कब्जे में ले लिया गया था, लेकिन CCTV camera लगाने वाले एक शख्स ने दावा किया है कि उनका CCTV camera एकदम सही चल रहा था, उसमें कोई दिक्कत नहीं थी। मुंबई पुलिस ने कहा था कि CCTV camera बंद कर दिया गया था। इस शख्स का कहना है कि 13 से 14 तारीख को सोसाइटी का कैमरा काम कर रहा था। कुछ मीडिया न्यूज़ चैनल चला रहे थे कि कैमरा बंद था, लेकिन मेरी जानकारी के मुताबिक कैमरा चालू था। कैमरा लगाने वाले शख्स का दावा है कि अगर कैमरा काम नहीं कर रहा होता तो सोसाइटी से उन्हें कॉल आ जाता, लेकिन उन्हें कोई कॉल नहीं आया और ना ही उनसे किसी ने कुछ पूछा। उनसे ये भी सवाल किया गया था कि अगर कैमरा लगाया गया है और आप वहाँ जाते नहीं हैं तो आपको कैसे पता है कि कैमरा चालू है या बंद है। उस पर उसने जवाब दिया कि सोसाइटी में अगर कोई भी कैमरा बंद होता है तो उन्हें तुरंत कॉल आ जाता है। हालांकि वो हमेशा सर्विस के लिए जाते हैं, लेकिन लॉकडाउन की वजह से वो उधर नहीं जा पा रहे थे। दोस्तों, सुशांत केस की गुत्थी दिन पर दिन उलझती ही जा रही है। केस में कई अहम बातें सामने आने लगी हैं, लेकिन ये साफ नहीं हो पा रहा है कि सुशांत ने 14 जुलाई को सुसाइड किया था या फिर उनकी हत्या हुई थी। ये कहानी पूरी तरह से मिस्ट्री बनकर रह गई है और इसे सुलझाने का काम अब CBI करेगी। CBI इस पूरे मामले में प्रूफ इकट्ठा करने की कोशिश कर रही है, जिसमें उन्हें मुंबई पुलिस का साथ नहीं मिल रहा है। ये भी खबर अभी लेटेस्टली आई है, इससे जुड़ी हुई भी हम आपको जानकारी देंगे। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर करना मत भूलिएगा और अपने कमेंट्स दिए बिना मत जाइएगा। Don't forget to hit the bell icon.